हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके सामने healthy Namkeen की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। इसे हम एक बार बना लें तो महीनों तक रखकर खा सकते हैं। तो इसे बनाने के लिए देखिए, सबसे पहले हम एक कढ़ाई लेंगे। कढ़ाई में हम एक चम्मच ऑलिव ऑयल डालेंगे। ऑयल को गर्म कर लेंगे। जब ऑयल अच्छे से गर्म हो जाएगा तब हम इसमें मूंगफली के दाने डालेंगे। यहाँ पर मैंने एक कप मूंगफली के दाने लिए हैं। मीडियम फ्लेम से अलट पलट करते हुए इसे हमें क्रिस्पी होने तक अच्छे से भूनना है। हाई फ्लेम से नहीं भूनेंगे, मीडियम लो फ्लेम पर भूनेंगे। इसके बाद हम हाफ कप यहाँ पर काजू डालेंगे। कोई भी ड्राई फ्रूट अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसे भी अलट पलट करते हुए मीडियम लो फ्लेम पर भूनेंगे। मूंगफली के दाने भूनने में थोड़ा टाइम लगता है, इसलिए सबसे पहले हमने मूंगफली के दाने डाले हैं, उसके बाद काजू डाले हैं। Step By Step एक एक चीज़ डालेंगे। और यहाँ पर मैंने भुने चने लिए हैं एक कप। यहाँ पर मैंने डेढ़ कप भुने हुए चने डाले हैं। इन्हें भी हम मिक्स कर लेंगे। एक मिनट तक अच्छे से भून लेंगे क्योंकि ये भुने भुनाए हैं। सबसे पहले हम उस ड्राई फ्रूट को डालेंगे जो भुनने में ज़्यादा टाइम लेता है, इसलिए सबसे पहले हमने मूंगफली के दाने डाले थे, उसके बाद हमने काजू डाले हैं और उसके बाद हमने इसमें भुने हुए चने डाले थे। अब इसमें हमने दो बाउल मुरमुरे डाले हैं। मुरमुरे भी अच्छे से मिक्स करते हुए भून लेंगे। ये पहले से ही काफ़ी क्रिस्पी थे, लेकिन ये थोड़े से और भुन जाएंगे तो और अच्छा टेस्ट आएगा। एक दो मिनट तक इसी तरह से अलट पलट करते हुए लो फ्लेम पर हम भून लेंगे। उसके बाद हम एक बर्तन में निकाल लेंगे। अब ये सभी चीज़ें बहुत अच्छे से भुन गई हैं। अब हम एक चम्मच या आधा चम्मच ऑयल और डालेंगे। और यहाँ पर मैंने दो बाउल मखाने डाले हैं। इन्हें भी अलट पलट करते हुए भून लेंगे और एक बार बीच में एक दो बार चेक कर लेंगे। जब ये हाथ से अच्छे से चूरा होने लगेगा तब तक हमें इसे इसी तरह से भूनना है। एक बार हाथ से दबा के देख लेंगे। अभी ये थोड़े कम टूट रहे हैं, इन्हें हम एक दो मिनट और भूनेंगे लो फ्लेम पर। अब ये बिल्कुल अच्छे से चूरा हो रहा है, ये काफ़ी क्रिस्पी हो गए हैं। इसके बाद यहाँ पर मैंने पम्पकिन सीड्स डाले हैं हाफ कप, हाफ बाउल। इन्हें भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे, भून लेंगे।
ये बहुत ज़्यादा healthy होते हैं। अब ये मखाने और पम्पकिन सीड्स दोनों बहुत अच्छे से भुन गए हैं। अब हम इसमें टेस्ट के हिसाब से मसाले ऐड करेंगे। सभी चीज़ें काफ़ी क्रिस्पी हो गई हैं। सबसे पहले हम थोड़ा सा नमक डालेंगे अपने टेस्ट के हिसाब से। लाल मिर्ची पाउडर, अमचूर पाउडर, हल्दी पाउडर। अगर आपके पास करी लीव हो तो उन्हें भी डाल सकते हैं, उसका भी नमकीन में टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अब बाकी के जो हमने मुरमुरे, मूंगफली के दाने, काजू भुने थे, इन सबको डाल देंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे और एक दो मिनट तक इसी तरह से अलट पलट करेंगे जिससे कि सारे मसाले बहुत अच्छे से मिक्स हो जाएं। आप चाहें तो लाल मिर्ची की जगह काली मिर्ची भी डाल सकते हैं अपने टेस्ट के हिसाब से, या फिर इसमें किशमिश, बादाम, इन चीज़ों को भी डाल सकते हैं। अब ये बहुत अच्छे से मिक्स हो गई है। अब हम इसे बिल्कुल ठंडा होने देंगे। जब ये बिल्कुल ठंडी हो जाएगी तो हम इसे एयर टाइट कंटेनर में भर के रख सकते हैं और जब भी खाने का मन हो इसे हम यूज़ कर सकते हैं। एक बार बना ले तो ये महीनों तक खा सकते हैं। अब ये हमारी healthy Namkeen बनकर तैयार हो गई है। Thank you.